अगर आप अपने मोबायल पर होट इसपोट का यूज करते हैं तो दोस्तों आज के इस वीडियो को लास्त तक आप जरूर देखना क्योंकि दोस्तों आज के इस वीडियो बहुत ही हेल्पूल होने वाली है क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं hot spot से related कुछ ऐसे settings बताने वाला हूँ जो दोस्तों आपकी life में आपके mobile में बहुत ही मदद होगा तो दोस्तों आज की इस वीडियो को last तक देखते रहे हैं तो धोस्तों हमें क्या करना इसके लिए अपने मोबाइल के सैटिंग्स पे चलते हैं उसके बाद दोस्तों जैसे Iравal七 तो me करते जाना हैं तो अपन concealed mutta सेटिंग्स और मैं आ गया उसके बाद दोस्तों आपको सेक्षन मिलजागा portable hot spot का तो ज़रूरी ने दोस्तों यहीं पे आपको portable hot spot आपके mobile पे भी मिले कभी-कभी दोस्तों mobile and network वाले options पे भी portable hot spot का option आ जाता है तो दोस्तों हमें क्या करना इस या तो दोस्तों आपके mobile पे connection and sharing option भी दिया होगा वहां पी भी मिल जाएगा दोस्तों मेरे mobile पे अलग से hot spot का settings दिया हुआ है तो मैं अपने portable hot spot पे चला जाओंगा तो आपको दोस्तों इसी में portable hot spot wallet settings पे चला जाना है उसके बाद दोस्तों जैसे ही मैं अपने portable hot spot wallet settings पे आ जाओंगा तो दोस्तों मैं यहां से इस hot spot को on कर लूँगा तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं मेरा hot spot on हो चुका है उसके बाद दोस्तों जश नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ आपको मिल जागा Set Up Potable Hot Spot तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ तो दोस्तों जैसी मैं इस पर क्लिक करेंगा यहाँ पर आपको देखने को मिल जागा SSID उसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर जैसा की मेरा मुबाइल रेडिमी का है तो यहाँ पर रेडिमी लिखा हुआ मिला है आप चाहें तो आप इसका नाम चेंज कर सकते हैं मतलब की SSID मतलब आपका Heart Spot का नाम है उसके बाद दोस्तों आप जैसे की देख सकते हैं यहाँ पासवर्ड है मैं यहाँ आक वाल निसान पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पासवर्ड देख सकते हैं मतलब की मैं जैसी अपना Heart Spot चालू करूँगा और नाम वाले सीक्योर्टी में मैं सेटिंग रखा ही रहूँगा तो दोस्तों इसमें क्या होगा बीना पासवर्ड के कोई भी मेरे Heart Spot से कनेक्ट हो सकता है उसके बाद दोस्तों हम देख सकते हैं यहाँ पे Device Identification लिखा हुआ है यहाँ पे Portable Hot Spot तो हमये यहाँ पे Portable Hot Spot पर ही सेट रहने देना है उसके बाद दोस्तों जश नीचे आएंगे हम Select AP Band लिखा हुआ यहाँ पे 2.4 GHz Band तो इससे यह होगा अगर हम 5 GHz Band पे क्लिक करेंगे तो इससे यह होगा कि आपका जो Hotspot का sharing है वो network वो बहुत ही strong हो जाएगा तो आप चाहें तो जिसमें भी चाहें उसमें आप Set रह सकते हैं उसके बाद जैसी मैं यहाँ पे Cut रहूँगा या Set कर दूँगा उसको उसके बाद जश नीचे यहाँ पे आजाओंगा Share QR Code इस Share QR Code के माध्यम से हम बीना Code के QR Code को Scan करके किसी के भी Hotspot सो Connect हो सकते हैं और इसको One Time Data Limit को On कर दूँगा यहां से उसके जश नीचे आप देख सकते हैं Size तो Size पे क्लिक करूँगा मैं यहां पे आप देख सकते हैं 50 MB, 100 MB, 1500 MB, 200 MB और Custom तो दोस्तों अगर मैं चाहता हूँ अगर मैं Hotspot किसी को दिया हूँ और वो 50 MB से डाटा यूज ना करें तो मैं इस 50 MB पे क्लिक कर दूँगा और Set कर दूँगा तो इससे यह होगा मैं जितने में भी Set करूँगा उतरे MB से ज़्यादा कि कोई भी हमारा Hotspot से डाटा यूज नहीं कर सकता आटोमेटिक उसका Hotspot बंद हो जाए या नेट आटोमेटिक बंद हो जाएगा उसके बाद दोस्तों मैं बैक जाओंगा और बैक जाने के बाद मैं कुछ और आपको Hotspot से डेटर सेटिंग बता देता हूँ उसके बाद दोस्तों आप यहां से देख सकते हैं आटोमेटिक ली जैसे दोस्तों मैं इसको अन कर दूंगा तो जैसे ही मैं Hotspot अपने मुबाइल पर आन करूंगा और कोई भी डिवाइस हमारे Hotspot से कनेक्ट नहीं होगा तो थोड़े टाइम बाद हमारा Hotspot आटोमेटिक ली बंद हो जाएगा अगर दोस्तों इसको आफ क आपके मुबाइल से कनेक्ट रहेगा उतना डिवाइस यहां पर दिखाएगा तो आई होब दोस्तों यह चोटा सा इंफोर्मेशन आप लोगों समझ आया होगा अगर दोस्तों यह वीडियो आप लोगों पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों हमारे चैनल क को सब्सक्राइब करना बिल्कुलिए भी ना भूले धन्यवाद